नमस्कार, आपके साथ मैं Reena Jha Baliyan. आप लोगों में से कई ऐसे व्यूवर्स होंगे जो कि KAWAD YATRA के इंतजार में होंगे। कई लोगों के जहन में सवाल होगा कि क्या इस बार KAWAD YATRA होने जा रही है क्या, या फिर सरकार ने क्या फैसला किया है। तो ये जानना आपके लिए बहुत जरूरी है कि सरकार ने आखिर इस पर फैसला क्या लिया है। उत्तराखंड की धामी सरकार ने इस बार KAWAD YATRA पर रोक लगा दी है। KAWAD YATRA रद्द कर दी गई है उत्तराखंड के अंदर। दरअसल कोरोना महामारी ही कारण है और सरकार से मांग की गई थी कि कोरोना महामारी को ध्यान में रखते हुए सरकार फैसला करे। आपको यह भी बता दें कि इससे पहले नेतृत्व परिवर्तन होने से पहले तीरथ सिंह रावत जब उत्तराखंड के मुख्यमंत्री थे, उन्होंने फैसला ले लिया था कि कोरोना के कारण इस बार KAWAD YATRA रद्द कर दी जाती है। लेकिन जब नेतृत्व परिवर्तन हुआ तब उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने एक तरीके से दबाव उत्तराखंड के ऊपर बनाया और कहा कि 25 तारीख से KAWAD YATRA शुरू हो जानी चाहिए और यही दबाव उत्तराखंड की धामी सरकार के ऊपर रहा, जिसकी वजह से पुनर्विचार मुख्यमंत्री धामी को करना पड़ा। अधिकारियों के साथ उन्होंने बातचीत की और उसके बाद निष्कर्ष पर वो पहुंचे कि इस बार KAWAD YATRA उत्तराखंड में नहीं होने जा रही है। दरअसल आईएमए यानी कि इंडियन मेडिकल एसोसिएशन की तरफ से भी पत्र लिखकर धामी सरकार से मांग की गई थी कि कोरोना को ध्यान में रखते हुए सरकार इस बार, अ, जो KAWAD YATRA है उसे रद्द कर दे, क्योंकि आगे आने वाली स्थिति जो है भयावह हो सकती है, संक्रमण बढ़ सकता है, अफरा तफरी का माहौल दूसरी लहर की तरह पैदा हो सकता है। इसीलिए भीड़ ना जुटे, लोग संक्रमित ना हो, इसलिए सरकार को फैसला यही लेना चाहिए कि कोरोना महामारी के कारण KAWAD YATRA रद्द हो जाए। दरअसल आपके लिए जानना यह भी बहुत जरूरी है कि आखिर ये वजह क्या रही कि तीरथ सरकार ने जब फैसला ले लिया था KAWAD YATRA को रद्द करने का, तो धामी सरकार ने फिर इस पर पुनर्विचार क्यों किया। दरअसल जो राजनीति के जानकार हैं वो ये मानकर चल रहे हैं कि 2022 विधानसभा चुनाव से जोड़कर भी इसे देखा जा रहा है कि 2022 में हिंदू वोटर्स ना कट जाए बीजेपी से, इसकी वजह से, आ, उनके हित में फैसला लिया जा सके। KAWAD YATRA जो यात्री नहीं कर पाएंगे अगर रद्द हो जाती है तो हो सकता है कि बीजेपी से कट जाए हिंदू वोटर्स। उन्हीं को ध्यान में रखते हुए योगी सरकार का दबाव उत्तराखंड पर भी है, हरियाणा पर भी है, क्योंकि तीन मुख्य तौर पर जो राज्य हैं जो कि KAWAD YATRA में शामिल होते हैं। तो उत्तराखंड सरकार ने अपना बड़ा फैसला सुना दिया है कि इस बार उत्तराखंड में KAWAD YATRA नहीं होने जा रही है। तो इसीलिए आप लोग भी सुरक्षित रहिए, घर पर रहिए, क्योंकि इस बार कोरोना के कारण ये फैसला लिया गया है। आपका क्या कुछ कहना है इस पूरे मामले को लेकर, क्या राय है, आप कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर शेयर कीजिएगा और इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मुझे फॉलो जरूर कीजिए। नमस्कार।